आज लेकर आ गया हूं मैं महाविद्या सीरीज में एक और महाविद्या के बारे में बात करना, जो कि है माँ बगलामुखी। माँ बगलामुखी जो है वो अष्टमी यानी कि आठवीं जो महाविद्या है वो है। माँ बगलामुखी की साधना काफी इंपॉर्टेंट होती है, काफी अच्छी होती है। मैं पूरे प्रॉपर नोट्स लेके बैठा हूं यहाँ पर अपने साथ, बहुत सारे पेजेस की, जिसमें प्रॉपर लिख के बैठा हुआ हूँ कि आपके साथ क्या क्या पॉइंट्स मुझे डिस्कस करने हैं, क्योंकि मैं टॉपिक से भटकूँ ना, साथ ही में सारे पॉइंट्स कवर हो जाए। ऐसा ना हो कि मैं कुछ भूल जाऊं और लास्ट में कमेंट सेक्शन में पूछ रहे हो, तो ये मिस नहीं होना चाहिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। महाकाली के ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर मैं मेरे को मिलेगा मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, आप वो सीरीज भी देख सकते हो। अब दूसरी महाविद्या में लेकर आया हूं, जो कि टेक्निकली दूसरी नहीं है, टेक्निकली आठवीं है, बट हम दूसरी महाविद्या के ऊपर बात करने वाले हैं, जो कि है एट्थ महाविद्या माँ बगलामुखी जी, माँ पीताम्बरा। देखो, सबसे पहली बात तो आप सभी को माँ की तरफ से बहुत सारा आशीर्वाद, माँ बगलामुखी का बहुत सारा आशीर्वाद, एंड आप सब लोगों के लिए माँ आप सब लोगों को बहुत ऊंचाइयों पे लेके जाए, आप सब लोग बहुत आगे बढ़े एंड अपने मॉम डैड का नाम रोशन करें, अपनी फैमिली का नाम रोशन करें और इस अर्थ पे जो भी आपका लक्ष्य है वो आप पूरा कर सकें। आगे बात करें हम लोग अब मेन टॉपिक की, तो माँ बगलामुखी जी की सीरीज यानी माँ बगलामुखी जी के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो मैं बनाने वाला हूँ। इस वीडियो में कोशिश करूंगा सब कुछ कवर हो, नहीं हो पाता है तो आगे हम कवर करेंगे। शुरू करते हैं इस प्यारी सी वीडियो को। Jai mata di आप सभी को। You are watching Maa Adishakti meditation kendra, हम सबके प्यारे से चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। माँ बगलामुखी जी एट्थ महाविद्या है। माँ के बहुत सारे अलग अलग मंत्र है, लेकिन मंत्र को सही तरीके से बोलना किसी को भी नहीं आता। सबसे पहले माँ के बीज के बारे में बात करें तो माँ बगलामुखी जी का जो बीज है वो है हिलीम, ठीक है। इसको हलरीम भी बोला जाता है और इसको ह्रीम भी बोला जाता है। क्या चीज सही है क्या चीज सही नहीं है, इसके बारे में बात करेंगे। आपको पता है भगवान विष्णु ने, भगवान विष्णु जी ने की थी माँ बगलामुखी जी के साथ। इसलिए आप आमतौर पर देखेंगे जो भी विष्णु भगवान के साधक है उनको माँ बगलामुखी जी का बहुत क्रेज रहता है एंड वो डेफिनेटली माँ बगलामुखी जी की साधना करते हैं, क्योंकि वो विष्णु पुराण पढ़ते हैं, बहुत सारी चीजें पढ़ते हैं, तो माँ बगलामुखी जी का मेंशन होता है। सतयुग में एक तूफान आया था, जिस तूफान से बचने के लिए भगवान विष्णु जी ने हरिद्रा नदी जो थी वहां पर तप किया था और वहां से Maa Adishakti का एक स्वरूप बगलामुखी जी के रूप में बाहर आया था और उन्होंने भगवान विष्णु जी की इच्छा को पूर्ण किया था। तो माँ बगलामुखी जी की साधक बहुत सारे आपको विष्णु भक्त और कृष्ण भक्त दिखते हैं। सबसे पहले तो मैं बताऊं, माँ बगलामुखी जी के मंत्र अलग अलग है, विनियोग मंत्र अलग है, आवाहन मंत्र अलग है, उनका मूल मंत्र अलग है। सारी चीजें शेयर करूंगा, आपके स्क्रीन पर डाल दूंगा, कैसे करनी है क्या नहीं करना है, सारी चीजें बताऊंगा।
कुछ लोग ऐसे हैं जो माँ बगलामुखी जी का आशीर्वाद चाहते हैं कि माँ बगलामुखी जी का उनको आशीर्वाद मिले, माँ की एनर्जी उन तक पहुँचे और माँ क्योंकि बहुत पावरफुल है, Maa Adishakti का एक बहुत अच्छा और बहुत पावरफुल स्वरूप माँ बगलामुखी हैं। दूसरी अच्छी बात, माँ बगलामुखी जी बिल्कुल सात्विक है, यानी कि माँ बगलामुखी जी के लिए आप ऐसा कोई प्रचलन नहीं है कि उन्हें तामसिक चढ़ता हो। हाँ, एक साइड है जहां पे चढ़ाया जाता है, बट माँ बगलामुखी जी पूरी प्योर सात्विक है, राजसिक है। तो माँ बगलामुखी जी के लिए कोई टेंशन नहीं होती आपको। आप प्योरली जैसे विष्णु जी की आमतौर पे, शिव जी की, काली माँ की भी आमतौर पे आप करते हो, माँ दुर्गा की करते हो, वैसे माँ बगलामुखी जी की साधना होती है प्यारी सी। बट प्रॉब्लम नहीं कहूंगा, मेन चीज ये है कि हम लोगों को हर चीज येलो रखनी होती है। तो हम लोगों को जो माँ के लिए आसन चाहिए होगा येलो, माँ के लिए चुन्नी चाहिए होगा येलो, माँ के लिए नारियल को भी येलो रखना पड़ेगा, माला चाहिए होगी येलो, आपका आसन होना चाहिए येलो, और आपको ओढ़ के जो साधना होनी, साधना आप करेंगे वो होना चाहिए येलो, आपके माथे पे टीका भी होना चाहिए येलो, हर चीज येलो। तो इसलिए माँ को पीताम्बरा कहा जाता है। अब माँ की साधना में दो गलती तो सबसे इंपॉर्टेंट कर देते हैं लोग, बेसिक, सबसे बेसिक गलती। एक तो माँ बगलामुखी जी के साथ एक गणेश जी का अलग रूप है और माँ बगलामुखी जी के साथ शिव जी का एक अलग रूप है, जिन दोनों की उपासना बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसके बारे में बात करेंगे क्योंकि मैंने माँ बगलामुखी की साधना ऑलरेडी ग्रुप में कराई है कुछ दो तीन महीने पहले कुछ ही लोगों को। मैं फिर से कराने जा रहा हूं, उनको तो कराऊंगा, लेकिन क्योंकि यूट्यूब वाले लोग भी मेरे अपने हैं तो उनको भी बताना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बात करते हैं। माँ बगलामुखी जी जो हैं उनमें आपको हल्दी की इंपॉर्टेंस और पीली सरसों की इंपॉर्टेंस समझ में आएगी, चीजें समझ में आएगी। बेसिक बातें शुरू कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, एकदम फ्रेश माइंड होकर आराम से सुनो, तभी समझ पाओगे। माँ बगलामुखी जी की साधना आपको कोर्ट केस से बचने के लिए लोग करते हैं, शत्रु नाश के लिए लोग करते हैं, शत्रुओं ने घेर लिया है क्योंकि ये ब्रह्मास्त्र है माँ तो आपकी मदद करती है। लेकिन जो लोग सिर्फ माँ की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, चाहते हैं कि माँ की कृपा उन पर मिले, जैसे मेरी तरह आप Maa Adishakti के उपासक हैं तो आपको होता होगा क्रेज कि मैं माँ के हर स्वरूप की अर्चना करूं, पूजा करूं, उनका भी पूजा करूं, उनका भी पाठ करूं, तो आपके मन में एक प्यार रहता है माँ के हर स्वरूप के लिए, क्रेज रहता है, उनके दर्शन की इच्छा रहती है, तो उनके लिए भी आप ये साधना कर सकते हैं दर्शन प्राप्ति के लिए। जरूरी नहीं है कि आपका कोई उद्देश्य हो, जिनका उद्देश्य है वो उद्देश्य के साथ करे, और जिनका उद्देश्य है अगर वो भी प्यार के ही उद्देश्य से करेंगे तो उनके वो काम तो होंगे होंगे और माँ का प्रेम और अलग से मिलेगा, ठीक है। तो बात करते हैं हम लोग, क्योंकि हम लोगों को साधना ना माँ के दर्शन और माँ के प्रेम के लिए करनी चाहिए। देखो, सबसे पहले तो माँ की पूजा अर्चना से पहले गणेश जी का एक स्वरूप जिसे कहा जाता है हरिद्रा गणपति जी, उनकी पूजा करनी चाहिए। हरिद्रा गणेश जी इसलिए प्रचलन में है क्योंकि वो दो रूठे मित्रों को जोड़ने में सहायता करते हैं। तो हरिद्रा गणपति जी की उपासना आपको माँ बगलामुखी जी के साधना से पहले करनी चाहिए। माँ बगलामुखी जी के साथ जो शिव का स्वरूप है वो है मृत्युंजय स्वरूप। इसलिए भगवान के महामृत्युंजय मंत्र की भी साधना साथ में माँ के चलती है, ठीक है। ये दोनों चीजें, हरिद्रा गणपति जी का मंत्र मैं आपकी स्क्रीन पर लगा दूंगा, ठीक है। हरिद्रा गणपति जी का जो मंत्र है वो साधना शुरू करने से पहले कम से कम 11 बार आप जरूर हाथ जोड़कर हरिद्रा गणपति जी को गणपति जी को प्रणाम करके साधना शुरू करें और महामृत्युंजय मंत्र को भी 11 बार जरूर जपे और आशीर्वाद लें शिव जी के मृत्युंजय स्वरूप का। उसके बाद माँ बगलामुखी जी की साधना शुरू कीजिए। माँ बगलामुखी जी के मंत्र में जो उनका बीज है वो है हिलीम। अब इसको हिलीम, हिरीम और हलरीम बोला जाता है। हिरीम बोलना थोड़ा सा रॉन्ग रहेगा, इसलिए हिलीम करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है, ठीक है। दूसरी बात, हलरीम बोलना भी सही है। रा जो होता है ये इसमें फायर एलिमेंट को जोड़ देता है और इस मंत्र के एनर्जी को कहीं ना कहीं और ज्यादा रिफ्रेश करता है। बट एज इन बेसिक हम लोगों को करेक्ट अगर मैं बताऊं तो आप हिलीम बोले, मॉडिफिकेशन ना किया जाए तो हिलीम करेक्ट है। आप डेफिनेटली हिलीम या हिरीम भी बोल के साधना को कर सकते हैं। Hleem is the right pronunciation for this बीज, राइट। Now माँ का जो पूरा मंत्र है वो है ओम हिलीम बगलामुखी सर्वदुष्टानाम वाचम मुखम पदम स्तंभय जिह्वय कीलय बुद्धि विनाशय हिलीम ओम स्वाहा। ये जो मंत्र मैंने आपको बताया फिलहाल के लिए, ये मंत्र जो मैंने आपको बगलामुखी माँ का बताया है, ये मंत्र आपके ध्यान में रखने की बात यह है कि ये उद्देश्य पूर्ण के लिए होता है। अगर आप माँ का प्रेम चाहते हैं तो सिंपल आप हिलीम का उच्चारण करके जाप कर सकते हैं। माँ के लिए किस माला पे जाप किया जाता है तो माँ के लिए आप हल्दी की माला का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप स्फटिक की माला पर हल्दी लगाकर, हल्का सा हल्दी गीला करके स्फटिक पे लगा लें एंड स्फटिक पे जाप किया जा सकता है। पीले चंदन की माला पर भी माँ का जो है जाप किया जा सकता है। चंद्रिका की माला को भी आप पीला हल्दी लगाकर उस पर जाप किया जा सकता है। अगर माला आपके पास नहीं है तो 108 चने की दालों पर भी माँ का जाप किया जा सकता है और 108 हल्दी की गांठ पर भी माँ का जाप किया जा सकता है। सबसे पहले तो आप एक चौंकी पर पीले आसन को बिछा ले और पीली मोली जो आती है उससे आप बांध दें, ठीक है। बांधने के बाद आप एक लोटा ले, कटोरी ले, जल भरे, उसके अंदर पीले पुष्प रखें, फूल से छिड़काव करें, गंगा जल का चौकी पर पवित्र करें। उसके बाद आप पीली सरसों से या चावल को पीला रंग कर उस पर एक स्वास्तिक बनाएं, कलश बनाएं, स्वास्तिक बनाएं। स्वास्तिक बनाने के बाद आप उनके ऊपर यंत्र को या माँ की मूर्ति को स्थापित कर सकते हैं, ठीक है। माँ की मूर्ति या फिर साथ में आप माँ के यंत्र को स्थापित कर सकते हैं, ठीक है। स्थापित कर लिया है तो माँ के लिए आपको दिया जलाना है, ठीक है। दिया गाय के घी का होता है। गाय के घी जो आप माँ का इस्तेमाल करेंगे, उसमें हल्की सी एक दिए में डालने के बाद चुटकी भर हल्दी डाल के उसको पीला रंग दे, और जो मूली है वो भी आप पीली कलर की इस्तेमाल करें, ठीक है। वरना आप कॉटन की बाती को हल्दी लगाकर पीला करके वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गाय का देसी घी माँ के लिए जलाएं। माँ को गुलाब की, चमेली का इत्र या फिर आप माँ के लिए धूप जरूर जलाएं ताकि माँ को सुगंध, गंध जो है माँ तक पहुंचे। दूसरी बात, माँ तक ये पहुंचे ये आपको इंश्योर करना है। साथ ही में पीली सरसों भी माँ के लिए आपको चौंकी के चारों तरफ थोड़ी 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 पोर्शन आपको चुटकी भर रखना है, ठीक है। माँ के लिए कोई भी सोने की आइटम जो आपके घर में आ, हो, जो आप भगवान के लिए रखते हैं पूजा में, वो आप रख सकते हैं सोने या चांदी की। चांदी रखेंगे तो उस पर हल्की सी हल्दी लगा के रखें, सोना रखेंगे तो आप सीधा सोना डायरेक्ट रख सकते हैं, ठीक है। माँ के स्वरूप के आगे माँ को साथ ही में आप पुष्प जो भी अर्पित करेंगे वो पीले होने चाहिए। माँ को भोग भी पीला चढ़ाया जाता है, जैसे कि केले का, पपीते का, ठीक है। और भी पीले में आप चढ़ा सकते हो। तो आप हल्दी, सॉरी, आप बना सकते हैं हलवा। आप हलवा बना सकते हैं आ, बेसन का, या फिर खीर में भी हल्दी मिला के आप माँ को जो है भोग लगा सकते हो, केसर मिलाकर आप माँ को भोग लगा सकते हैं, ठीक है। ये हो गया माँ के भोग का। आगे बात करें तो आपको नॉर्थ साइड फेस करके जाप करना है। आपका जो मुख होना चाहिए वो नॉर्थ फेसिंग होना चाहिए। माँ का आप जाप कर सकते हो, सिर्फ हलीम का भी जाप कर सकते हो, और हल्दी की माला पर और जो भी मालाएं मैंने बताई आप उस पर उसका जाप कर सकते हैं। महिलाएं अगर पीरियड्स आ जाए इन, इन दौरान, साधना के दौरान, तो वो दिन आप नहीं गिनेंगे और बाकी के दिन आप गिनेंगे। माँ को पीले लड्डू भी आप चढ़ा सकते हैं और पुष्प तो माँ को पीले ही चढ़ेंगे, ठीक है। नाउ संकल्प कैसे ले साधना शुरू करने से पहले? चौकी भी बिछा ली, पीला आसन पे बैठ गए, माँ का जोत जल गई, माँ की धूप जल गई, आप आसन पे बैठ गए नॉर्थ की तरफ फेस कर कर। हाथ में आप लेंगे जल, आमतौर पे अक्षत लेते हैं, इस बार हम लेंगे पीली सरसों और थोड़े से पीले पुष्प। विनियोग बोलेंगे, विनियोग आपकी स्क्रीन पर है। विनियोग बोलने के बाद आप प्रार्थना करेंगे, अपना नाम और अपने पिता का नाम बताएंगे। महिला है पिता का नाम बताएंगे, महिला मैरिड है पति का नाम बताएंगे। नाम बताने के बाद अपना एड्रेस, आज की तिथि और आज का दिन बताएंगे, समय बताएंगे और बोलेंगे कि आज मैं ये संकल्प लेता या लेती हूं कि मैं 11 दिन तक माँ के इस मंत्र की रोज 3 माला, जितना भी आपका हो, 5 माला, जितना भी आप कर सके, या एक माला करूंगी। इसके फलस्वरूप माँ बगलामुखी जी मुझे आपकी कृपा प्राप्त हो।
आपकी झलक प्राप्त हो, अगर मैं इस लायक हूँ तो आपके दर्शन भी मुझे प्राप्त हो। कहकर आप या जो भी आपका संकल्प हो कहकर आप वो हाथ से जल को आगे से गिरा देंगे नीचे, ठीक है, ज़मीन पर गिरना चाहिए डायरेक्ट। आसन पे बैठ के संकल्प दिया, इस बात का साक्षी हो तो दिया आपको जलाना है, ठीक है। संकल्प होने के बाद आप बैठ जाएँगे। माँ का जो जाप है वो दस बजे के बाद ही किया जाता है, ठीक है। माँ का जाप रात को दस बजे के बाद, ग्यारह बजे के बाद, कोशिश करो ग्यारह बारह बजे के बाद ही शुरू करें, वरना दस बजे से सुबह के चार बजे तक आप माँ का जाप कर सकते हैं, माँ की पूजा अर्चना कर सकते हैं, ठीक है। बगलामुखी जी के 108 नाम का एक स्तोत्र भी आता है, वो स्तोत्र भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, वरना जाप भी करेंगे तो आपको डेफिनेटली एनर्जी मिलेगी। माँ की एनर्जी जो लोग हीलर्स होते हैं उनके लिए बहुत अच्छी है, एज एन प्रोटेक्शन के लिए बहुत अच्छी है। माँ बगलामुखी जी ब्रह्मास्त्र कवच है तो वो आपको ब्रह्मास्त्र की तरह ही ब्रह्मास्त्र शक्ति है, तो उसी से आपको बचाती भी है और बहुत प्रोटेक्टिव होती है, सात्विक है। लेकिन माँ बगलामुखी जी की साधना एज अ बिगिनर किसी भी इंसान को नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के लायक बिल्कुल नहीं है। आप नेगेटिविटी अट्रैक्ट कर लेंगे, क्योंकि कलयुग है ना, तो कलयुग में आप माँ तक पहुँचने से पहले रास्ते में बहुत नेगेटिविटी होती है, तो इस वजह से वो रास्ते तक आप इतने सुरक्षित होने तक लायक आपका ऑरा होना चाहिए। उस लायक अगर आप नहीं होंगे तो माँ तक आप नहीं पहुंचोगे और नीचे ही आपको नेगेटिविटी पकड़ लेगी। इसलिए आप डायरेक्ट इस मंत्र को शुरू ना करें। सबसे पहले ओम नमः शिवाय या माँ दुर्गा का मंत्र या कृष्ण भगवान का मंत्र या ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः या जो भी आपकी इष्ट है उनका जाप करके अपना ऑरा जरूर बनाए। उसके बाद आप माँ बगलामुखी जी की साधना बिल्कुल कर सकते हैं, कोई आपको रोकने वाला नहीं है, ठीक है। बट अपने आप से आप कहीं से भी यूट्यूब से देख के जैसे साधना ना करें, ठीक है। आप उस लायक हो तो जरूर करें। मैं भी अभी साधनाएं करवाने वाला हूँ और सब लोग करने वाले हैं। मेरे साथ जो ग्रुप में लोग जुड़े हैं उसमें से मोस्टली लोग जो डिजर्व करते हैं, जिनके एनर्जी इतने कैपेबल हैं, वो लोग करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। माँ की एनर्जी येलो कलर की होती है। माँ के साधना में जो अनुभव होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। मैं और वीडियोस लेकर आऊंगा, आपको समझाऊंगा। और माँ इतनी ज्यादा सुरक्षा आपको प्रदान करती है कि आपको कोई छू भी नहीं पाता है, क्योंकि माँ की एनर्जी बहुत प्रकाशित है, है ना। अगर आप नोटिस करो तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी यानी वेवलेंथ जिस कलर की है, सबसे ज्यादा जो हाईलाइट होता है कलर, एक तो उसमें से हमारा रेड है, दूसरे नंबर पे येलो आ जाता है। येलो भी बहुत ज्यादा हाईलाइट होता है और एकदम चमकता है। जब येलो कलर ब्राइट किसी को दिख जाए तो वो आंखें भी नहीं खोल पाता है। तो माँ की एनर्जी बहुत पावरफुल है, बहुत एनर्जेटिक है, गोल्डन गोल्डन कलर की एनर्जी होती है। Maa Adishakti का एक बहुत ज्यादा भयानक प्यारा स्वरूप है माँ का, और इस स्वरूप की पूजा अर्चना आप कर सकते हो। I hope मैंने कोई पॉइंट मिस नहीं किया है, मैं एक बार देख लेता हूँ। सारी चीजें मैंने बता दी है और सारी चीजें मैंने डेफिनेटली बता दी है। एक आप कलश भी स्थापित कर सकते हो, ठीक है। अभी रिसेंटली मैंने एक स्कैनिंग की थी, स्कैनिंग में उनकी वो माँ बगलामुखी जी के उपासक थे और उनके पास भी माँ बगलामुखी जी की बहुत अच्छी एनर्जी थी, लेकिन वो साधना वो बहुत टाइम से माँ बगलामुखी जी की कर रहे थे, लेकिन वो बीज को गलत प्रोनाउंस कर रहे थे। तो जब मैंने उनसे बात करी तो उनको मैंने करेक्ट किया, और जब वो करेक्ट बीज प्रोनाउंस करने लगे तो उन्हें पता लगा यस ये एनर्जी बहुत ज्यादा मुझे महसूस हो रही है। तो आप करेक्ट प्रोनाउंस कीजिए, क्योंकि गलत प्रोनाउंस करने से आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है, ठीक है। हालांकि उनके पास कोई नेगेटिविटी नहीं, पॉजिटिव था नेचर, सब कुछ सब कुछ अच्छा था, सारी एनर्जी अच्छी थी, कुंडलिनी बहुत अच्छी थी, ऊर्जा बहुत अच्छी थी। माँ बगलामुखी जी के साथ साथ हनुमान जी की उनकी एनर्जी बहुत अच्छी थी। माँ बगलामुखी जी के साथ राम जी के, हनुमान जी की पूजा भी होती है, बहुत शुभ होता है, तो उनकी एनर्जी बहुत अच्छी थी, हनुमान जी की भी बहुत अच्छी थी। इनफैक्ट माँ बगलामुखी जी के साथ हनुमान जी की अच्छी थी, ऑरा भी बहुत अच्छा था, एनर्जी भी बहुत प्यारी थी। अब कलश में हमें क्या करना है, तो कलश में आप जब स्थापित करेंगे तो नारियल के ऊपर भी हल्दी लगा के उसे पीला कर ले। एंड जल के अंदर आपको क्या डालना है, दो हल्दी की गांठ, पीली सरसों और कमल गट्टे, इलायची, लौंग आप डाल सकते हैं, मिश्री, चीनी, अक्षत डाल सकते हैं एंड कलश आप उस पर स्थापित कर सकते हैं। पीली मोली का ही इस्तेमाल करें और पीले कलर से ही उस पर स्वास्तिक बनाएं। खुद भी पीला टीका लगा के बैठे और खुद भी पीले ही, जरूरी नहीं है वस्त्र पहनना है तो कुछ चद्दर सी ले ले पीली कलर की, या कपड़ा ले आए दो मीटर ओढ़ के बैठे, आसन पर भी पीला आसन या पीला चद्दर बिठा के आसन के ऊपर ही जाप करें, माँ के नीचे भी पीला रखें, ठीक है। काफी लोग तो स्पेशली कमरा पेंट करवा देते हैं अपना साधना के लिए पीला। तो हर चीज एकदम बढ़िया तरीके से करें, अच्छी एनर्जी एब्जॉर्ब करें, साधना अच्छे से करें। आई होप मैंने सारे पॉइंट क्लियर किए हैं। कुछ भी रह गया होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। जब मैं एक पार्ट टू कोशिश करूंगा बनाने का तो पार्ट टू में डेफिनेटली मैं कवर करने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। बाकी आप क्लासेस लेना चाहते हो और स्कैनिंग कराना चाहते हो, स्क्रीन पे टॉप पे आपका नंबर, मेरा नंबर होगा, मेरी टीम का नंबर होगा, आप डेफिनेटली बात कर सकते हैं, मेरी टीम से बुक कर सकते हैं अपना अपॉइंटमेंट। मिलेंगे हम लोग ऐसी बहुत सारी प्यारी प्यारी वीडियोस में, तब तक के लिए माँ की बहुत सारी ब्लेसिंग एंड Jai mata di आप सभी को। जय बाबा बगलामुखी, जय श्री राम।